तो हलो दोस्तों आज हम जो लेके आए हैं बहुत ही जवर्दस्त टेकनिक है नहीं तो आप देखेगा इसके बाद आपको एक भी मयाथ हाड़ नहीं लगने वाला है जैसे हम आज लेने कर आए हैं वो चीज कि जिसकी मदद से आप किसी भी अन्योन चीज का जेनरलीट वी पर eyelids से पहर हो लोग हम लोग पढ़ते हैं एक्स के मान से यह कोछी मान से कमांपर बत अबहुत हो जाहें प्लता यह जहां बहुत हैं, सुरुआट करते हैं सबसे पहले च्यर का मान निकालना हो हुआ एक्स का मान निकालना थो अपने कविता वाले पिछले के बैसिक फॉर्म पे आते हैं इसमें ठोटल का ठोटल जो रूर्टन हम लोग यूज करते हैं वह सारे इसमें दीए गये थे दोस्तों हम आपके सामने दिना टाइम बेश्ट की वे करते हैं एक्स का मान लाना है एक्स का मान लाना है बास्ता में एक्स का ही नहीं चाहे किसी का भी मान लाना हूँ आपको rules यहीं लागू करने हैं जैसे आप जरह सोचिए क्या करना होता है तो सारे को भगाना है अब समझ लिजे कि 3 आदमी है या 3-4 marker है हम यहाँ पे मान के चल रहे हैं कि कितने हैं 4 marker है अब हमें पता करना है कि यह marker कितना लिखता है मतलब इसका मान पता करना है यह 4 marker मिलकर कितना देर चलता है या कितना लिखता है इसके बजाए हमको यह marker कितना लिखे तो हम कैसे पता करेंगे तो हमें पता करने के लिए क्या करना पर इका इन 3 का हम यूज ही नहीं करेंगे और केवल और केवल किसको यूज़ करेंगे इसको मतलब इन तीनों को हम किधर लेके चले गए बाकी दूसरे साइडिया अलग रख दिए तो हमें इसका मान पता हुगा हर जगा पर मान पता किसी का भी करना हो जैसे मान लिजे कि चार आदमी काम कर रहा है हमें पता नहीं चल रहा है कि कौन सा मजदूर या कौन सा आदमी कितना काम कर रहा है तो आपको पता करना क्या है कि बाकी सब को भगा दीजिए जिसका आप पता करना चाहते हैं उसी से काम करवा लिजिए आपको पता चलेगा कि वो कितना काम कर रहा था यह नहीं कर रहा था तो बस यहीं वाला ट्रीक आपको मैथ में भी लगाना है जैसे आप यहां पर यह तो यहां क्या कहता है यहां कहता है कि X कमाल लाना है तो सारे को भगाना है जोर को हटाना है मतलब कुछ चीजें जोर में जुरा हुआ रहा रहा था जैसे अगर हम एकजा कर कि कुछ फोगा जीरो हो या कुछ भी हो फोई संक्या हो प्रतो हमारा और कि साथ किस ने यह चोर जोर को घटाना आधा तो घटाव लेकर आना है खटाव लेकर आएंगे तो कैसे इन दो दूस्तों यह क्या हो जाए चाओ झर जाएगा माइनिस तो Todo, आ den है तो जोर लेकर आना अगर कोई चीज इसके साथ घटाओं में जुरा रहता मतलब जैसे माइड़ पांच रहता तो क्या अगर के दw Walker क्या होता है घटाव को हटाना है तो जोर लेकराना है तो यह क्या हो जाएक यह हो जाएगा आठ पलस पांच तो हमारा जाएगा यह पांच लिखा हुआ है और यह एकस लिखा हुआ है यहाँ पर कोई साइन नहीं दिख रहा है यहां पर साइन है गुने का तो गुने को भागा नीच लिखा जाता है तो यह क्या हो जाएगा दोस्तो आठ बटा पांच अब अगर चोठा लाइन को पढ़ते हैं, चोठे लाइन को पढ़ते हैं, तो चोठा लाइन क्या करता है दोस्तों, भागा को भागाना है, तो गुना लेकर आना है, अगर दोस्तों हमें मिल गया ऐसा, X के साथ कोई संख्या, मतलब वहीं 5 जो हम एक बार जोर में रखें, एक अगला लाइन किया करता है तो यह कह रहा है कि बर्ग मूल को हपताँ सथा क्या है वर्ग हो जाता है तो यह क्वा बर्ग हो जाएगा लाइस दो मतलब बरग अगर रहता इस टैप से रहता और इस तरह रहता मान लेते हैं कि एट ही रहता एट ही अभी लेके चल रहे हैं दूसरे साइट तो क्या हो जाता दोस्तों यह हो जाता रूट एट अब रूट से निकालने के लिए हम अगले पार्ट में लेके आएंगे प्रन्तु यहां पे क्या ऐसे ही केवल कोश्चन आएंगे बिल्कुल नहीं जी ऐसे ही केवल कोश्चन नहीं आएंगे इससे और भी हड़ा सकते हैं प्रन्तु आप डरिएगा नहीं आपके पास क्या है पोएम है किस चीज का एकस के मान का एकस के मान का नहीं सभी चीज के मान का आप से बना सकते हैं अब हम इसको एक के साथ दो के साथ तीन मतलब दो तीन चीजों को इन कुरूड करते हैं तब आप कैसे बनाईएगा ये देखिए कभी कभी आता है कि एक सबटा टू पला सथाई अब यहां पे अगर देखिए भागा में भी है और जोर में अब पहले किसको भगाएं तो पहले याद रखिए जो जितना दूर है उसको उतना पहले भगाईए तो क्या हो जाएगा दोस्तों एक सबटा टू यह पलस उधर जाके क्या हो गया माइनास अब देखिए दोस्तों यह क्या हो गया आठ में से पांच गया तो हो गया ये कितना दोस्तो तीन और ये दू किस में था भागा में उधर जाके क्या हो जाएगा गुना में हमारा अंसर कितना हो गया तीन दुना का छे आपको घटाओ बता दिया गया है चिन्ने का आपको जोर बता दिया गया है आप जाके पीछे के बेसिक पार्टों को द पंडित हो गए अगली बार हम बर की बोरिया च्छटकी बोरिया वाला मतलब बोर्ड मास लेके आएंगे और बोर्ड मास जानने के बाद आपका math के बल फार्मूला बेस्ट हो जाता है बाकी और इसमें कोई दम नहीं है तो दोस्तो अगर इसके साथ हम दूसरा चीज ऐसा दे देते कि इसमें 8x बट्टा 3 माइनस 5 मतलब तीन चीजी इनको लूड किये हैं दोस्तों इतना चीज किये हैं तीन चीज किये हैं अब जैसे माल तेदर 10 है इसको कैसे करेंगे तो बस हमने क्या बोला जो जितना दूर है उसको उतना जल्दी लेके जाईए तो जो दूर कौन है ये वाला तो उधर 8x बट्टा 3 तो 10 पलस 5 क्या हो गया दोस्तों अब 8x 10,5, 15 ये भागा में उधर जाके गुना में 15 तिया का 45 अब ये गुना में तो उधर जाके भागा में 45 बट्टा 8 that is your answer आसा है दोस्तों ये पूरे के पूरे concept आप समझ गया होंगे आप इस चीज को लिख लें आप अपने हो सके तो दिवाल में टांग लें या हो सके तो इसे रटे रटने की जरूत ही नहीं परेगी और इतना ही नहीं बलकि आप कभी भी ये नहीं कहिएगा कि हमें math में hard है math hard है बिल्कुल इस basic pattern का क्या करना है follow करना है चुकि चाहे math sign में जाए, cos में जाए tan में जाए, या किसी में जाए जो man निकलेगा वहाँ पे का basic concept यहीं होगा जिसका man निकालना है बाकी सब को उसके अलाबा दूसरे side लेके जाना है, चाहे physics पर रहे हो chemistry पर रहे हो किसी भी चीज में अगर numerical हो, man निकालना हो तो आपको बस यही rules काम करेंगे उसके अलाबे आपको अगर board मास आता है, तो आपको चिंता करने की कोई जरुत नहीं है बाकी सारे फार्मूले हैं और फार्मूले याद करने के हमारे बास जवर्दस ट्रीक हैं, आप जाईए और जाके 10th class का theory portions देखिए, आपको मज़ा आएगा और समझ में आएगा theory portions देखिएगा